हेलो गाइस, स्वागत है आप सबको आज की इस न्यू वीडियो पे। आज की इस वीडियो पे मैं बताऊंगा कि आप अपना Facebook account पे न्यू ईमेल आईडी कैसे ऐड कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आप भी अपना Facebook account पे न्यू ईमेल आईडी ऐड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा बिना किसी स्किप किए, तभी आप अपना Facebook account पे न्यू ईमेल आईडी ऐड कर पाएंगे। तो गाइस, वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन सिलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि इस चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड होगा सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। तो गाइस, चलिए आज का वीडियो को बिना किसी टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको अपना मोबाइल डाटा ऑन कर लेना है। मैं अपना मोबाइल डाटा ऑन कर लेता हूँ, आप भी अपना मोबाइल डाटा ऑन कर लीजिएगा। मोबाइल डाटा ऑन करने के बाद आपको Facebook ऐप को ओपन करना है। Facebook ऐप को जैसे आप ओपन करोगे उसके बाद आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। तो गाइस, सबसे पहले ऊपर आपको राइट साइड कोना पे आपको थ्री लाइन दिख रहा है, इस थ्री लाइन पे आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको दिखेगा सेटिंग्स एज प्राइवेसी, इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है सेटिंग्स। तो गाइस, आपको सेटिंग्स का ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन दिखेगा पर्सनल एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन, इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। यहाँ पे आपको दो नंबर पे दिख रहा है कॉन्टैक्ट इन्फो, इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर दिखेगा। अगर आपने ऐड करके रखा है तो यहाँ पे और भी मोबाइल नंबर ऐड कर सकते हैं। और नीचे आपको यहाँ पे दिख रहा है add email address, इस पे क्लिक करके आप अपना न्यू ईमेल आईडी ऐड कर पाएंगे। तो गाइस, अगर आपने यहाँ पे ईमेल आईडी ऐड करके रखा है तो यहाँ पे अपना ईमेल आईडी भी शो करेगा। तो गाइस, अगर आप अपना न्यू ईमेल आईडी ऐड करना चाहते हैं तो add email address इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे आपको दो बॉक्स दिखेगा, सबसे ऊपर वाला बॉक्स पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पे अपना न्यू ईमेल आईडी इंटर करना है। जो भी अपना Facebook account पे ऐड करना चाहते हैं उस ईमेल आईडी को यहाँ पे इंटर कर दीजिएगा। मैं भी अपना न्यू ईमेल आईडी इंटर कर देता हूँ। तो गाइस, यहाँ पे अपना न्यू ईमेल आईडी इंटर कर देना है। ईमेल आईडी इंटर करने के बाद आपको नीचे वाला बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड इंटर करना है। जो भी अपना Facebook account पे पासवर्ड रखा था उस पासवर्ड को यहाँ पे इंटर कर देना है। मैं अपना Facebook account का पासवर्ड यहाँ पे इंटर कर देता हूँ। और अगर आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो इसके लिए मैं अलग सा वीडियो बनाया, ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा, नहीं तो आपको इस वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक मिल जाएगा, उस वीडियो को आप देख सकते हैं, आपको अपना Facebook का पासवर्ड पता चल जाएगा। तो गाइस यहाँ पे आपको अपना Facebook का पासवर्ड इंटर करना है। उसके बाद आपको ऐड ईमेल इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे अपना ईमेल आईडी शो करेगा और इसका नीचे आपको देख सकते हैं पेंडिंग शो कर रहा है, इसको कन्फर्म कराना है। इसके लिए आपको ऊपर में राइट साइड पे आपको कन्फर्म का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद अपना ईमेल आईडी पे एक फाइव डिजिट का कोड जाएगा, उस कोड को यहाँ पे इंटर करना है। तो गाइस यहाँ से अपना होम की प्रेस करके बैक कर लेना है यहाँ से। उसके बाद आपको अपना जीमेल ऐप को ओपन करना है। मैं अपना जीमेल ऐप को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं Facebook से एक मेरे को ईमेल आया है। अगर आपको नहीं रिसीव हुआ है अभी तक तो आप रिफ्रेश कर सकते हैं। तो गाइस इस ईमेल पे आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे सबसे नीचे आपको फाइव डिजिट का कोड शो कर रहा है, इस कोड को यहाँ से कॉपी कर लेना है। इसको कॉपी करने के बाद आपको Facebook ऐप पे दोबारा चला जाना है और यहाँ पे इस कोड को पेस्ट कर देना है। अगर आपने कॉपी नहीं किया तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। कोड इंटर करने के बाद आपको कन्फर्म का ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे लोडिंग ले रहा है। तो गाइस देख सकते हैं मेरा ईमेल आईडी यहाँ पे कन्फर्म ऐड हो चुका है। तो गाइस देख सकते हैं कितना आसानी से आप अपना Facebook account पे न्यू ईमेल आईडी ऐड कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ से आप बैक कर लीजिएगा, अपना Facebook account पे न्यू ईमेल आईडी ऐड हो चुका है। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन सिलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि इस चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड होगा सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। तो गाइस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे। बाय।